हेलो दोस्तों, मैं शुभम उपाध्याय आप सबका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Aptitude Matters में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यूपी का जो इम्पोर्टेंट एक भर्ती आया है यूपी लेखपाल, उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप सब लोग को पता होगा, हमारा यूपी लेखपाल का जो भर्ती था पिछले साल भी आया था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से इसे कैंसिल कर दिया गया था। जैसे कि आपको पता होगा कि ये एग्जाम राजस्व परिषद कराती थी, लेकिन राजस्व परिषद और यूपी ट्रिपल एस सी में लड़ाई चल रही थी कि इस एग्जाम को कौन कराएगा। तो हमारे सरकार ने ये डिसीजन लिया है कि यूपी ट्रिपल एस सी इस एग्जाम्स को कराएगी। तो यूपी लेखपाल का जो एग्जाम होगा वो यूपी ट्रिपल एस सी कराएगी। दोस्तों, टोटल 5200 पदों के लिए ये भर्ती आई है और जो इसका नोटिफिकेशन है या एडवर्टाइजमेंट है वो जुलाई के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आ जाएगा। तो आप जुलाई फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक से फॉर्म भरना स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए हम देखते हैं कि इस एग्जाम को देने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और इस एग्जाम का सिलेबस क्या है। तो दोस्तों, अगर एज की बात की जाए तो इस एग्जाम को देने के लिए आपकी उम्र 18 से 40 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। अगर आप 18 साल के आगे हैं तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं और अगर आपकी उम्र 40 साल नहीं हुई है तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं। मतलब टेन प्लस टू के जो बच्चे हैं वो भी इस एग्जाम को दे सकते हैं, डिप्लोमा होल्डर्स भी इस एग्जाम को दे सकते हैं। और दोस्तों, इसके एग्जाम के सिलेबस की बात करूं तो जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इसमें टोटल चार सेक्शन है, हिंदी, मैथ्स, जीएस एंड ग्रामीण परिवेश। तो दोस्तों, ये टोटल जो फोर सेक्शंस है, फोर सब्जेक्ट्स है, टोटल 25 25 मार्क्स का आएगा। मतलब ईच पेपर 25 मार्क्स का होगा और 25 इंटू फोर करेंगे तो आ जाएगा दोस्तों 100। तो 100 मार्क्स का टोटल पेपर होगा, जिसके लिए हमें 90 मिनट्स दिया जाएगा, 90 मिनट्स दिया जाएगा और आपको 90 मिनट में अपना पेपर कंप्लीट करना है। और मोस्ट प्रोबेबली ये जो एग्जाम है वो ऑनलाइन ही होगा और जो हमारे टीसीएस है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, वही करवाएगी। और अगर हम दूसरे राज्य के कैंडिडेट्स की बात करें तो वो भी इस एग्जाम को दे सकते हैं, बट उनको जनरल कैटेगरी में फाइट करना पड़ेगा। और दोस्तों, जैसे कि आपको पता होगा, जो हमारा यूपी लेखपाल का 2015 में भर्ती आया था उसमें ट्रिपल सी नहीं मांगा गया था, बट इस साल ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि जो हमारा ट्रिपल सी का एग्जाम है सर्टिफिकेट, वो अनिवार्य किया जाएगा। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने ट्रिपल सी नहीं किया है तो फॉर्म भर दीजिए, ऑनलाइन फॉर्म होते हैं उसके लिए, और एग्जाम दे दीजिए, ताकि जब वो आपके ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट मांगे तो आप उसे दे सकें। और अगर आपने B C A, M C A या कोई भी इंजीनियरिंग डिग्री किया है इक्विवेलेंट टू कंप्यूटर इंजीनियरिंग, तो आपको ट्रिपल सी की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों, पीटी के बारे में भी कोई अभी नोटिफिकेशन नहीं आया है, जैसे कोई कंफर्मेशन आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो दोस्तों, जैसे लॉकडाउन खत्म हो जाएगा, इसका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा, तो आप उसे फिल कर दीजिए। और मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे चैनल पे हम यूपी लेखपाल की बैच स्टार्ट करने वाले हैं, उसके लिए कुछ क्राइटेरियाज है और ये दोस्तों एकदम फ्री में है। जो ऑनलाइन एजुकेशन हम देने वाले हैं इस चैनल पे एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होगा।
और इसमें हम चारों सेक्शन को कवर करेंगे, हिंदी, मैथ्स, जीएस एंड ग्रामीण परिवेश, चारों सेक्शन को हम इंक्लूड करने वाले हैं। दोस्तों जो हमारा मैथ्स है, जीएस है, हिंदी है एंड ग्रामीण परिवेश, चारों सेक्शन के लिए हम आपको free of cost online coaching देने वाले हैं। और हम प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन है उसको भी सॉल्व करने वाले हैं ऑनलाइन। तो दोस्तों अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा एक टेलीग्राम चैनल है, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए और उसमें कमेंट करके बताइए कि हमें ज्वाइन करना है। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और इसे शेयर करते रहिए, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों जैसे आप लोग का कमेंट आ जाएगा, जैसे आप लोग टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन हो जाएंगे, देखते हैं कितने कैंडिडेट्स ज्वाइन होते हैं, उसके हिसाब से हम बैच बनाने वाले हैं। तो अब मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में अपना नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, थैंक यू।